kya vah roj aati hai, इस सेंटेंस के इंग्लिश जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों इस सेंटेंस के अंत में है आती है, तो जब हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ ती है आता है तो ऐसे सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के नियम से इंग्लिश में translate होता है। तो ये सेंटेंस है इंटरोगेटिव। तो प्रेजेंट एंड डेफिनेट के इंटरोगेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में translate करने का स्ट्रक्चर है, पहले डब्ल्यू एच वर्ड लिखते हैं और इस सेंटेंस का डब्ल्यू एच वर्ड है क्या, लेकिन जब स्टार्टिंग में ही क्या हो सेंटेंस के तो क्या की मीनिंग नहीं लिखते हैं, पहले शुरू करते हैं डू या डज से। तो यहाँ पे डज रहेगा सब्जेक्ट के अनुसार, उसके बाद सब्जेक्ट लिखेंगे वह की इंग्लिश, यहाँ पे सी, उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब, वर्ब है आती है, तो सी के बाद लिखेंगे आना के इंग्लिश कम, उसके बाद हम लिखेंगे जो भी अदर वर्ड्स होते हैं, इसमें है रोज। रोज या प्रतिदिन को इंग्लिश में डेली कहते हैं। kya vah roj aati hai, इस सेंटेंस की English does she come daily, does she come daily. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह की next Hindi to English translation की वीडियो में। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।